सो हे गाइस, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो Likhitha Infrastructure लिमिटेड। आप देखोगे ये जो कंपनी है वो कैसी है, इसके ऊपर हम जो ना आपको डिटेल में बताएंगे। उसके साथ साथ आप देखोगे आज इसका हमें जो ना शेयर प्राइस डाउन होते हुए नजर आ रहा है। जी हाँ, प्रीवियस क्लोजिंग आप देखोगे चार सौ चौंसठ थी, लेकिन अब आपको देखने को मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ दो सौ बत्तीस में, यानी स्टॉक के अंदर 50% का करेक्शन। तो ये 50% का करेक्शन क्यों आया इसके ऊपर भी हम आपको जो है डिटेल में बताएंगे। पहले हम इसी के ऊपर आपको बता देते हैं। तो 50% का जो करेक्शन हुआ है इसके पीछे का रीजन है स्प्लिट। कंपनी आपको आज टेन रेशो फाइव में स्प्लिट देने वाली है। इसकी फेस वैल्यू आप देखोगे पहले टेन रुपीज़ थी, लेकिन अब हो जाएगी फाइव रुपीज़, यानी अगर आपके पास इसका एक शेयर है तो आपको एक शेयर के ऊपर एक शेयर अतिरिक्त मिलेगा, यानी कि एक शेयर टोटल दो शेयरों में कन्वर्ट हो जाएगा। इसी वजह से आपको ये 50% का करेक्शन देखने को मिलेगा। इसे हम गिरावट नहीं कह सकते, एक प्राइस एडजस्टमेंट है, क्योंकि पहले एक शेयर का प्राइस था दो सौ, चार सौ चौंसठ रुपये और अब हो जाएगा एक शेयर का प्राइस दो सौ बत्तीस रुपये, यानी दो शेयरों का प्राइस चार सौ चौंसठ हो जाएगा। तो इसी वजह से करेक्शन हुआ है। इन सबको लेकर आपको परेशान नहीं होना है। मेन बात आती है ये स्प्लिट जो शेयर है वो आपके अकाउंट में एकदम से क्रेडिट नहीं होते हैं। तो ये स्प्लिट शेयर जो वो आपके डीमेट अकाउंट में, इनको जो मैक्सिमम टाइम लगता है आपके क्रेडिट होने के लिए आपके अकाउंट में, वो लगेगा दो से तीन वीक का। ठीक है, दो से तीन वीक में ऑटोमेटिकली ये जो शेयर आपके डीमेट अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। तो इन सबको लेकर भी आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। अब मेन बात आती है अगर आपकी यहाँ से होल्डिंग है तो आपने क्या इसके अंदर होल्डिंग बनाए रखनी है फिर नहीं। तो यहाँ पर एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है जी, Ashish Kacholia जी जो है उनका इस कंपनी के अंदर टू परसेंट स्टेक है। जी हाँ, उन्होंने जो ना प्रीवियस वीक में आपने देखा होगा लगभग टू परसेंट स्टेक जो ना एक्वायर किया है Wednesday को, इसी वीक में, सॉरी इसी वीक में जो ना टू परसेंट स्टेक एक्वायर किया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। उसके ऊपर भी हम आपको जो डिटेल में बताएंगे। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी का जो मेन बिजनेस है वो क्या है। तो कंपनी का जो मेन बिजनेस वो infrastructure का है, ठीक है, पाइपलाइन हो गया, ठीक है, गैस पाइपलाइन हो गया, तो इन सब के बिजनेस में जो कंपनी है वो लगी हुई है। उसके साथ साथ आप देखोगे कंपनी के fundamental, fundamental स्टॉक आपको अच्छा देखने को मिल रहा है। मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो नौ सौ सत्रह करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी है, यानी ये एक आप देखोगे भी स्मॉल कैप कंपनी है, ठीक है, काफ़ी अच्छे स्टॉक आपको रिटर्न निकाल कर दे रहा है। डेट फ्री कंपनी है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वहीं आप देखोगे शेयर होल्डिंग पैटर्न, प्रमोटर्स के पास लगभग आप देखोगे चौहत्तर परसेंट है, वही पब्लिक के पास पच्चीस, एफआई के पास आप देखोगे zero point three two percent stake और डीआई के पास कोई स्टेक नहीं है। अगर बात करें फ्री कैश फ्लो की तो यहाँ पर आपको तीन सौ अट्ठावन करोड़ देखने को मिल रहा है। एनुअल प्रॉफिट पैंतालीस करोड़ पचास लाख का अच्छा एनुअल प्रॉफिट है। तेरह रुपये इसका आपको जो साढ़े तेरह रुपये के आसपास ईपीएस है, जो इसके प्राइस के हिसाब से सही माना जाता है। रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों के दोनों एवरेज है। स्टॉक पी रेशो आप देखोगे सत्रह का, जो कि काफ़ी अच्छा माना जा रहा है। डिविडेंड भी कंपनी दे रही है one point zero eight percent से, तो काफ़ी अच्छी कंपनी है।
इन्वेस्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे लगभग 50 करोड़ के आसपास कंपनी का इन्वेस्टमेंट भी है। तो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्टॉक आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी को सालाना प्रॉफिट भी अच्छा हो रहा है, हर क्वार्टर में कंपनी अच्छा प्रॉफिट गेन कर रही है। तो इन फ्यूचर में स्टॉक के अंदर ज़बरदस्त तेजी बनने वाली है। तो यहाँ से स्टॉक आपको जो है ना नीचे से परचेज करना चाहिए और ये जो शेयर आपको आने वाले टाइम में थ्री प्लस जाते हुए नजर आने वाला है। आप देखो कि दिसंबर के अंदर, जी हाँ दिसंबर के अंदर आप देख सकते हो 300 प्लस स्टॉक के जो ना टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए आपको जो है इसके बारे में डिटेल में और बताते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी प्रीवियस सेशन में स्टॉक के अंदर लगभग आपको वन परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिले। यहाँ पर आपका जो प्राइस है वो आज का अपडेट नहीं हुआ है और जो वॉल्यूम लगते नजर आई है चौंतीस लाख प्लस वॉल्यूम लगते नजर आई है और एक साल में स्टॉक ने जो रिटर्न निकाल कर दिए हैं बयालीस परसेंट के और स्टॉक का जो बावन वीक हाई है वो आप देखोगे चार सौ छियानवे रुपये बावन वीक हाई हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी ये अपडेट हमें आती हुई नजर आई है। तो यहाँ पर आप देखोगे वेडनेसडे की अपडेट है, Ashish Kacholia buy a two percent stake in Likhitha infrastructure और फोर ए, आप देखोगे इनका जो रेट है वो पंद्रह करोड़ तीस लाख में इन्होंने जो ना ये टू परसेंट स्टेक एक्वायर किया है। तो काफ़ी अच्छी अपडेट निकल कर आ रही है, स्टॉक आपको नॉन स्टॉप रिटर्न निकाल कर दे रहे हैं। यहाँ पर आप देखोगे वॉल्यूम अच्छी लगने लग रही है, जिसकी वजह से स्टॉक के अंदर एकदम से हमें जो है ये पंप बनते नजर आया। तो यहाँ से स्टॉक के अंदर अच्छी तेजी बनने के जो संकेत है वो बढ़ रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप देखोगे प्रॉफिट ज़बरदस्त कंपनी जो है इंक्रीज कर रही है। तो इन फ्यूचर में स्टॉक का जो ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ेगा। तो यहाँ से आप एज ए लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक के अंदर बने रहिए, ये जो शेयर आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न निकाल कर देने वाला है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.